Hello all parents and my dear friends, welcome to my channel care moms and vlogs. मेरा नाम है सुमन और आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। सर्दी जुकाम बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, स्पेशली विंटर्स में babies के लिए, क्योंकि वो बहुत छोटे होते हैं और हम बड़े हमेशा बाहर जाते हैं, उनको टच करते हैं, जिनसे कि उनको ये जो इन्फेक्शन है बहुत जल्दी कैच हो जाती है। तो हम ऐसा क्या करें कि हमारे बेबी इस सर्दी जुकाम से उनको बहुत राहत मिले, वो रिलैक्स फील करें, इजी फील करें और अच्छे से नींद ले पाएँ, ताकि हम हम पेरेंट्स भी अच्छे से सो सकें और हमको भी राहत मिले कि चल ठीक है, हमारा बच्चा ठीक है, वो अच्छे से सो रहा है। तो मैं आपको ये बताऊंगी इस वीडियो में कि आपको क्या करना है। तो अगर आपने मेरा पहला वीडियो देखा होगा तो मैंने एक home remedy बताया है आपको, होममेड विक्स। तो अगर आप लोगों में से बहुत लोगों ने उसको बनाया होगा, अप्लाई किया होगा, तो आप लोगों आप लोगों को पता होगा कि वो कितना यूज़फुल है। तो तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप मेरे इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो कोई बात नहीं, आप मेरे चैनल को subscribe कर दीजिए और लाइक कर दीजिए और बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो मिलती रहे। तो मैंने आपको बताया था कि पहले होममेड विक्स है, तो ये ये जो दूसरा है वो भी ऐसे ही है, उसको वो है Mustard oil mixture. तो इसमें हमने सरसों के तेल में हमने अजवाइन और लहसुन का उपयोग किया है और आप चाहें तो मेथी दाना भी डाल सकते हैं, वो आपके ऊपर है। अगर आपको अच्छा लगता है तो आप डाल सकते हैं, वरना आप स्किप कर सकते हैं। तो मैंने भी यहाँ पे सरसों का तेल, अजवाइन और लहसुन लिया है। तो ये जो मिक्सचर है ये सेम विक्स के जैसे ही है। आप इसको छोटे के ऊपर, बड़ों के ऊपर अप्लाई कर सकते हैं। आप इसको भी जहाँ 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 बेबी को लगाना है, जैसे कि उसके छाती पे, बैक पे, तलवे पे आप लगा लीजिए और उसको अच्छे से ढक दीजिए या फिर पैरों पे सॉक्स पहना दीजिए ताकि उसको बाहर का हवा ना लगे और गर्मी से उसका जो म्यूकस है वो बाहर निकल जाए थ्रू पॉटी या फिर नाक के थ्रू निकल जाए। तो आपको वैसे ही करना है। आप उसको हाथों में लगा सकते हैं, बट आपको ध्यान देना पड़ेगा कि बच्चों के हाथों में मिटन्स वगैरह पहना दें अच्छे से। और ऐसा आप जब तब करें जब बच्चा आपका सोने जाए, तब उसके हाथों में आप तेल लगा के अच्छे से मिटन्स वगैरह पहना दीजिए और फिर उसको आराम से नींद लेने दीजिए। और आप ठंडियों में आप बच्चों का इस तेल जो ये मिक्सचर है उससे आप मालिश भी कर सकते हैं, जो ये बहुत ही आराम होता है, बहुत ही गर्म होता है, तो बच्चों को आप सर्दी सर्दी भी लगने का चांसेस बहुत ही कम हो जाता है। और मैं आपको एक टिप और देना चाहूँगी, अगर आपने देखा होगा कि आपके बच्चे का होठ या फिर स्किन थोड़ी फट रही हो या सुरुखी रुखी हो गई हो तो आप जब बच्चा सोने जाए तो आप उसके नाभि में एक दो बूंद सरसों का तेल डाल दीजिए। आप देखेंगे कि कितना फ़ायदा है ये। आप देखेंगे कि आपके बच्चों का जो होठ है वो गुलाबी धीरे धीरे गुलाबी होना स्टार्ट हो जाएगा और स्किन भी बहुत मुलायम हो जाएगी। तो खैर चलते हैं अपने मिक्सचर के ऊपर। तो चलिए हम, मैं आपको बताऊंगी कैसे बनाते हैं ये मिक्सचर।
यहाँ पे दो चम्मच मैंने अजवाइन ले ली है और सात से आठ कलियाँ लहसुन की कट कर ली है और ये चार से पाँच चम्मच सरसों का तेल ले लिया है।
फिर तेल मेरा गर्म हो चुका है हल्का, फिर आप इसमें लहसुन की कलियाँ डाल दीजिए। मैंने डाल दी है, फिर इसको घुमाते रहिए और जब तक ये हल्का ब्राउन ना हो जाए तो तब तक आप इसको घुमाते रहिए अच्छे से। देखेंगे आप कि थोड़ी देर में ही ब्राउन होना स्टार्ट हो जाएगा, तब इसमें आप अजवाइन डाल दीजिए। और ये आप मिक्सचर एक हफ़्ते या दस दिन दस दिन तक के लिए ही बनाइए, क्योंकि ये ज़्यादा टाइम रहेगा तो इसका जो स्मेल है वो निकल जाती है। देखिए मैंने यहाँ पे अजवाइन डाल दी है। ये कितना, इसमें जो ये लहसुन है, अजवाइन का सारा जो भी फ़ायदे हैं, ये सब इसमें सरसों के तेल में अच्छे से घुल जाएगा, अच्छे से चला जाएगा। तो आप देखेंगे कि अच्छा अच्छी सी खुशबू आना स्टार्ट हो जाएगी। तो इसे ऐसे बना लीजिए और फिर जब ये बन जाए, देखिए यहाँ बन गया तो उसको अच्छे से छान लीजिए, अपने बच्चे के ऊपर अप्लाई करिए, जिससे कि ताकि वो सर्दी जुकाम से बच पाए और इजी फील करे और अच्छा फील करे।
तो देखा आपने ये कैसे बना। इसको बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत जल्दी बन जाता है। तो आप भी बनाइए, अपने बच्चे को लगाइए जहाँ जहाँ आपको लगता है कि लगाना चाहिए, स्पेशली पैरों में तो बिल्कुल लगाइए और सॉक्स वगैरह पहना दीजिए। और आई होप आपको मेरा वीडियो बहुत अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा, ताकि मेरा वीडियो है बहुत लोग के, बहुत लोगों के लिए काम आ जाए। और फिर मैं मिलती हूँ आपको अगले वीडियो में ऐसे ही कुछ जानकारी लेके आपके आपके बच्चों के लिए। Till then bye and smile and take care. Bye.